Good evening dear students, once again welcome to all to your own channel Prishti the ray of light. As you all know that, uh, in our last class we have started the chapter 4th of your syllabus, that is transformers, right? और उसके अंदर हम लोगों ने कहा कि हमारा जो टोटल कंटेंट है जो इस चैप्टर में हमको पढ़ना है वो है आपका EMF equation of single phase transformer, जो कि हम पिछले क्लास में कर चुके हैं, राइट। फिर आपका constructional Features है, फिर relation between voltage current and turns ratio, ये भी पार्ट आपके ईएमएफ इक्वेशन में कवर करवा चुका हूँ, है ना। फिर losses, efficiency and its determination by direct loading, है ना। फिर हम बात करेंगे ऑटो transformer और थ्री फेज transformer कनेक्शन की, राइट। आज की जो हमारी क्लास है उसके अंदर हम constructional Features और losses की बात करेंगे, ठीक है ना। तो आइए शुरुआत करते हैं। देखिए, in the last class what we have discussed, so in the last class we have discussed what is a transformer, हमने उसको डिफाइन किया, and why it is necessary in power system, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है, है ना। और फिर हमने कहा कि इसका बेसिक प्रिंसिपल क्या है, and how transformer transfers electric power from one circuit to another circuit, ये हम डिस्कस कर चुके हैं, है ना। तो आज क्योंकि हम ये डिस्कस कर चुके हैं, अब हम हमारा अगला टॉपिक लेते हैं, constructional features of single phase transformer, ठीक है ना। As you all know that in our last class we have said that a transformer essentially consists of two separate windings, है ना। Separate in the sense there is no electrical connection between these two windings, these are connected mutually with mutual inductance, right? तो वो सेपरेट वाइंडिंग कौन-कौन सी है? Primary and secondary. आजकल ये टर्मिनोलॉजी थोड़ी कम यूज होती है, हाई वोल्टेज और लो वोल्टेज ज़्यादा प्रीफर करते हैं, ठीक है ना। And these two windings are placed over the laminated steel, silicon steel core. एक कोर होती है, उसके ऊपर इन वाइंडिंग को लपेटा जाता है। अगर आप कंस्ट्रक्शनल मैं डायग्राम दिखाऊंगा आके, है ना। और कोर का कंस्ट्रक्शन कैसा है और ये वाइंडिंग किस प्रकार से उनके ऊपर लगाई हुई है, उसके हिसाब से अगर हम क्लासीफाई करें transformer को, तो दो तरह के transformer मेनली आपके सामने आएंगे। पहला है कोर टाइप और दूसरा है शेल टाइप। इन जनरल जो नंबर ऑफ टर्न्स हैं उसके हिसाब से भी क्लासिफिकेशन बताया हुआ है, वो भी आप देख लिए, आप जानते होंगे। स्टेप अप और स्टेप डाउन वो आप सब जानते हैं, उसकी चर्चा हम नहीं करेंगे, थोड़ी सी चर्चा इसकी कर लेते हैं, है ना। In case of core type transformer the windings surround a considerable portion of the core, है ना। ये आप पिक्चर मैंने आपको दिखाई है यहाँ पर। मैं अब यहाँ पर लो वोल्टेज और हाई वोल्टेज वाइंडिंग काम में लूंगा, है ना। ये आप देखें, ये लेमिनेटेड कोर है, राइट, दिख रही है आपको, और ये वाइंडिंग्स उसके ऊपर लपेटी हुई है, है ना, लिम्ब के ऊपर। आप देखें कोर के जो नज़दीक है, अंदर की तरफ जो वाइंडिंग है वो लो वोल्टेज वाइंडिंग है और बाहर की तरफ हाई वोल्टेज वाइंडिंग है। इसका हमने रीजन लिखा है, to reduce the insulation low voltage winding is always placed near to the core. एक तो ये रीजन है ही है, क्योंकि कोर के पास में रहेगी तो इंसुलेशन की जरूरत कम पड़ेगी, है ना, क्योंकि कोर आपका फेरोमैग्नेटिक मटेरियल है।
और बाहर की तरफ क्योंकि हाई वोल्टेज वाइंडिंग है तो एक एडवांटेज और है कि अगर आपको टैपिंग्स लेनी हो तो more number of tappings would be available because in the outer side we have high voltage winding. ये आप ध्यान रखिएगा, ये दोनों ही केसेस में चाहे कोर टाइप हो शेल टाइप हो एप्लीकेबल होगा। शेल टाइप के अंदर क्या है, the core surrounds considerable portion of the windings, है ना। इसके अंदर इस तरह का कुछ रहता है कंस्ट्रक्शन, आप देख लें, है ना। कोर है और अंदर की तरफ लो वोल्टेज वाइंडिंग है, बाहर की तरफ आपकी हाई वोल्टेज वाइंडिंग है, है ना। बहुत ज़्यादा कंस्ट्रक्शन फीचर में मैं नहीं जाऊंगा, एक बेसिक आइडिया मैंने आपको दे दिया है, ठीक है ना। अब आगे बढ़ते हैं, कोर किसकी बनी हुई थी, मटेरियल क्या होता है, इसके ऊपर चर्चा कर लेते हैं। The core of the transformer is made up of thin sheets called laminations of high grade silicon, है ना, स्टील, सिलिकॉन स्टील कहते हैं। लेमिनेशंस क्यों बनाते हैं? In order to reduce the eddy current losses, है ना। और सिलिकॉन स्टील को ही क्यों प्रीफर किया गया? बिकॉज इसकी जो परमेबिलिटी है काफ़ी अच्छी होती है, so it reduces the hysteresis losses, है ना। ये दो जो लॉसेस मैंने आपको बताया, इनकी चर्चा मैं आगे करने वाला हूँ। Why we have selected this material, उसका रीजन मैंने आपको बता दिया है, राइट। अब अगर हम लॉसेस की बात करें transformer की और उसकी efficiency की बात करें एट डिफरेंट लोडिंग्स, सो हमारे दिमाग के अंदर ये तीन चार प्रश्न आने चाहिए। वो क्या है, मैंने फ्रेम करके रख दिया है। पहला है what are the major losses in transformer, है ना। transformer के अंदर कौन कौन से major losses हैं, राइट। फिर आपका how efficiency of a transformer is calculated at various loads. अगर हम transformer की जो secondary के ऊपर लोड लगाएंगे उसको हम चेंज करें, है ना, तो इसकी efficiency के ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है वो हमको देखना है। And finally we have to determine the condition, और you can say loading condition rather, at which transformer works at maximum efficiency. वो कौन सी लोडिंग है जिसके ऊपर आपका transformer आपको मैक्सिमम efficiency देता है, है ना, वो ऑप्टिमम कंडीशन हमको निकालनी है। तो ये हमने क्वेश्चन फ्रेम किए हैं और इसका आंसर हम धीरे धीरे देंगे। पहले नंबर क्वेश्चन का आंसर अभी दे देंगे, फिर धीरे धीरे जैसे हम प्रोग्रेस करेंगे तो will answer, try to answer the other questions, right. So before moving ahead there is an concept of ideal transformer, है ना, आदर्श transformer जिसे कहते हैं, और दूसरा है आपका रियल प्रैक्टिक रियल transformer कहते हैं, practical transformer कहते हैं, है ना। तो हम practical transformer की तरफ बढ़े उससे पहले एक Ideal Transformer का कॉन्सेप्ट होता है, उसको देख लेते हैं क्या है। फिर क्योंकि आइडियल एक हाइपोथेटिकल कॉन्सेप्ट है, ये कल्पना है, वास्तव में Ideal Transformer एग्जिस्ट करता नहीं है, है ना। तो इसको थोड़ा सा इंट्रोड्यूस करके और फिर अपन Practical Transformer की तरफ स्विच करेंगे। ये एक जनरल प्रैक्टिस होती है, मतलब हम किस तरह से आगे बढ़ते हैं, ठीक है ना। Practical transformer के केस में हम इसको बिना लोड के भी पढ़ेंगे, यानी कि जब ये transformer के ऊपर no load रहेगा उस समय इसकी secondary ओपन रहेगी और फिर हम इसके ऊपर लोड लगाएंगे, फिर अगेन इसकी स्टडी करेंगे। तो मैंने आपको बता दिया किस तरह से चीज़ें चलेंगी आगे, है ना, उसकी एक भूमिका मैंने बांध दी है यहाँ पर।
Ideal transformer को जैसा कि मैंने आपको बताया, it is an imaginary transformer, you can say hypothetical transformer, right. Primary and secondary windings are pure inductive, pure inductive होती हैं, कोई उसमें रेजिस्टेंस नहीं होगा, है ना। नेग्लिजिबल लिखा है मतलब zero resistance. Infinite permeability of core, मतलब कोई तरह का कोई लीकेज नहीं होगा, जितना फ्लक्स primary में इंड्यूस होगा वो सारा का सारा secondary से लिंक कर जाएगा, ठीक है ना। केवल और केवल दोनों वाइंडिंग के अंदर ही कन्फाइंड रहेगा, है ना, core and winding. There are no losses due to resistance, कोई भी ओमिक losses नहीं होंगे, Hysteresis Eddy current losses नहीं होंगे। efficiency क्या हो जाएगी आइडियल के केस में हंड्रेड परसेंट, जो कि आप सब जानते हैं कि कोई भी डिवाइस हंड्रेड परसेंट एफिशिएंट कभी हो ही नहीं सकती, कोई भी दूध का धुला हुआ नहीं है, है ना। परंतु फिर भी क्योंकि transformer एक स्टैटिक डिवाइस है, इसकी efficiency is very close to the hundred percent, but we can not say it is an ideal, right. आगे बढ़ते हैं। अगर हम Ideal Transformer का थोड़ा सा एक एक्सप्रेशन देख लें, मान लीजिए आपसे पूछते हैं तो in nutshell we can say there is no power loss, है ना। Hundred percent efficient means power is loss है ही नहीं पावर का, है ना। इसका क्या मतलब हुआ कि आउटपुट पावर जो है वो इनपुट पावर के इक्वल है, है ना। तभी आपका efficiency निकालोगे, आउटपुट अपॉन इनपुट दोनों इक्वल हो जाएंगे तो हंड्रेड परसेंट efficiency आ जाएगी, है ना। अगर मैं आउटपुट को P2 कहता हूँ और इनपुट को P1 कहता हूँ, तो मैं अगर थोड़ा सा एक्सप्रेशन देखना चाहूँ, आप जानते हैं सिंगल फेज एसी सिस्टम के अंदर जो पावर होती है वो वी आई कॉस फाई होती है, है ना। तो यहाँ पर मैंने ई लिया है, आप वी ले सकते हैं। तो P2 is E two I two cos phi और E one I one cos phi आपका पावर फैक्टर है ना। कॉस फाई दोनों का सेम है, काट दिया मैंने, तो एक रिलेशन में मेरे पास आया E two I two is equal to E one I one. मैं इसको लिख सकता हूँ E two upon E one is equal to I one upon I two, ठीक है ना। पिछली क्लास में मैंने आपको ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो का एक रिलेशन एस्टेब्लिश करके बताया था, E two upon E one is equal to N two by N one, इसको हम कहते हैं ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो, है ना। Don't be confuse in between transformation ratio and turns ratio. Turns ratio and transformation are reciprocal to each other, please take a note of that, right. तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि V two upon V one कह दें is equal to E two by E one, N two by N one. Current का थोड़ा सा उल्टा है यहाँ पर मामला, I one upon I two आता है। ये सारे ही Ideal Transformer के लिए एग्जिस्ट करते हैं और इसको हम के कहते हैं, ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो। के यूजुअली पिछली क्लास में हमने स्मॉल लिया था, कैपिटल भी ले सकते हैं, ऐसा कोई वो नहीं है, बट कॉन्सेप्ट आपको ध्यान में होना चाहिए, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। अब हमने कहा कि ideal transformer is one which has no losses, but in actual practice, real life के अंदर it is impossible to realise such a transformer, संभव नहीं है, ठीक है ना। In actual practice the losses can not be neglected, हम losses को नेग्लेक्ट नहीं कर सकते, ठीक है ना। लेकिन फिर भी मैंने आपको कहा कि क्योंकि ये स्टैटिक डिवाइस है तो मैकेनिकल losses तो नहीं होंगे, ठीक है ना। Mechanical means there is no moving part, so there would be no windage and friction losses, and it is most highly efficient electrical device. Mechanical losses तो नहीं होंगे परंतु इलेक्ट्रिकल losses होंगे। मैंने हेडिंग भी यही लगाया, देखो, losses in a practical transformer. अब हम आगे देखेंगे कि इलेक्ट्रिकल Losses कौन कौन से होते हैं, कुछ नाम मैंने आपको पहले बताया, एडी करंट, Hysteresis, कुछ और नाम आपके सामने आएंगे, एक प्रॉपर क्लासिफिकेशन अपन देख लेते हैं। तो देखिए losses in transformer, major losses जो हम कहते हैं वो इलेक्ट्रिकल Losses होते हैं, मैकेनिकल नहीं होंगे पहली बात। इलेक्ट्रिकल Losses आपके टोटल यूँ तो चार तरह के हैं, पर मेजर आपके आयरन लॉस और कॉपर लॉस ही होते हैं, है ना। ये बहुत कम होते हैं तो इसलिए यूजुअली इनको इनको स्टडी नहीं करते हैं लोग, पर फिर भी मैं बताऊंगा आपको। Iron loss, copper, iron loss और कोर लॉस एक ही बात है, इसका पर्यायवाची है। ये दो तरह के होते हैं, Hysteresis और eddy current loss. Copper loss कह दें या ओमिक लॉस कह दें, ये आपके वाइंडिंग के अंदर होते हैं, कोर लॉस कोर के अंदर होते हैं, ठीक है ना। स्ट्रे Losses जो लीकेज फ्लक्स होता है उसके कारण से होते हैं, है ना। और डाइलेक्ट्रिक लॉस जो ऑयल है वो इंसुलेटिंग मटेरियल है, ये डेटोरेट होता है, उसकी वजह से डाइलेक्ट्रिक लॉस होते हैं। क्योंकि ये बहुत कम होते हैं तो हम इनको एक बार साइड में रख देते हैं और हम इनका अध्ययन करेंगे अभी, है ना। आयरन लॉस और ohmic copper sorry ohmic loss का, है ना। सबसे पहले हम Copper Loss की बात करते हैं। Copper losses are associated with your windings, primary winding as well as secondary winding, और you can say high voltage winding और लो वोल्टेज वाइंडिंग, है ना। ये जो वाइंडिंग का रेजिस्टेंस है उसके कारण से होते हैं। आई स्क्वायर आर लॉस, इसको ओमिक लॉस कहते हैं, हीटिंग लॉस भी कह सकते हैं, है ना। ये वाइंडिंग के रेजिस्टेंस के कारण है। आइडियल में हमने कहा कि रेजिस्टेंस जीरो होगा तो वहाँ ये Losses जीरो हैं, जबकि प्रैक्टिकली संभव नहीं है, ठीक है ना। अगर हम Copper Losses की थोड़ी सी मैथमेटिक्स देखें, है ना, तो primary वाइंडिंग के अंदर मान लीजिए करंट I one है और उसका रेजिस्टेंस आर वन है। इसी तरह secondary वाइंडिंग के अंदर करंट आई टू है और रेजिस्टेंस उसका are to है। तो दोनों ही वाइंडिंग को मिलाते हुए P C U means total copper losses I one square R one plus I two square R two, ये आप जानते हैं हीट लॉस है ना, square of the current, right. Copper loss in transformer depends upon the load current. ये I one क्या है, आई टू क्या है, आपकी लोड करंट है, है? और I one जब आप करंट देंगे वो भी एक तरह की वाइंडिंग के लिए करंट हो गई, है ना। तो क्योंकि लोड चेंज होता रहता है तो इसको हम कहते हैं वेरिएबल Losses. और ये होते कितने हैं फुल लोड करंट के, अराउंड 1.5 टू 2% होते हैं, ठीक है ना, टोटल। अब हम आयरन लॉस की बात करते हैं। जैसा कि नाम से पता चलता है आयरन लॉस या फिर कोर लॉस भी इनको कहते हैं। Mainly occurs within the transformer core. Transformer के जो कोर है जिसके ऊपर वाइंडिंग लपेटते हैं, ये कोर के अंदर होते हैं, ठीक है ना। अब क्योंकि ये कोर के अंदर होते हैं तो do not depend on the load current, but इनका रिलेशन वोल्टेज से है, वोल्टेज डिपेंडेंट है। और in comparison to the copper losses और you can say ohmic losses, these losses are very less, ठीक है ना, क्योंकि बहुत बढ़िया मटेरियल ऑलरेडी लिया जाता है तो कम होते हैं और कोशिश की जाती है कि लीकेज कम से कम हो। Around 0.5% of the transformers full load current, है ना। तो देखिए टोटल Copper Loss की बात करें तो डेढ़ से दो परसेंट और ये पॉइंट फाइव परसेंट, तो दो से ढाई या तीन परसेंट तक Losses होते हैं। बाकी 97 टू 98% आपका transformer एफिशिएंट है, है ना, because there is no mechanical losses.
Iron Losses दो तरह के होते हैं, hysteresis losses and eddy current losses, है ना। जब transformer में हम करंट फ्लो करवाते हैं, है ना, जब लोड लगाएंगे और इवन no load पर भी कुछ no load करंट फ्लो होती है, उसका रीजन बताएंगे बाद में, है ना। मैग्नेटाइज और डीमैग्नेटाइज होती है repeatedly due to alternating voltage applied across primary winding. Hysteresis takes place due to which some energy is lost in the form of heat, इसको हम कहते हैं Hysteresis लॉस, है ना। ये मैंने एक कर्व के माध्यम से आपको बताने की कोशिश करता हूँ मैं, ठीक है ना। मान लीजिए ये मैग्नेटाइज हुई तो वापस जब ये डी मैग्नेटाइज होती है तो वापस अपने पॉइंट पर नहीं आती है, ये गैप इसके ऊपर आ जाता है, तो ये पोर्शन जो है वो Hysteresis लॉस कहलाता है आपका, ठीक है ना। Hysteresis लॉस को जो फॉर्मूला है वो स्टीमेंस ने दिया था सबसे पहले। उन्होंने कहा कि P H means hysteresis loss in terms of watt, K H beta maximum to the power 1.6 F V. K H आपका स्टीमेंस हिस्टेरिसिस कांस्टेंट है, वी आपका volume of the core and metre cube, F आप जानते हैं फ्रीक्वेंसी है और ये मैक्सिमम फ्लक्स डेंसिटी है, ठीक है ना। ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। एडी करंट की हम बात करें तो some part of the flux also gets linked with the iron core. देखिए जब फ्लक्स इंड्यूस होता है primary में और वो primary से जब secondary में जाता है फ्लक्स, तो उसका कुछ पार्ट प्रैक्टिकली कोर के अंदर लीक कर जाता है, है ना, जिसके कारण कोर क्योंकि एक बहुत ही बढ़िया मटेरियल है, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल है, तो उसके अंदर भी एक ईएमएफ इंड्यूस हो जाता है, है ना, जिसके कारण एक लोकल करंट कोर के अंदर फ्लो होती है, जिसके हम कहते हैं भंवर धारा। हमने नाम सुना होगा, चक्कर धारा धाराएं कहते हैं, भंवर धाराएं कहते हैं कोर के अंदर। उसके कारण कोर की हीटिंग होती है, ना, तो वो Losses आपके एडी करंट Losses कहलाते हैं। इसको एडी करंट क्यों कहा? क्योंकि सामान्य तौर पर करंट की एक दिशा होती है, अब इसकी कोई दिशा नहीं है, इसलिए इसको एडी करंट कहते हैं, भंवर धाराएं इसको कहते हैं। ये ध्यान रखिएगा आप लोग, है ना। इसका भी एक फॉर्मूला है, due to this eddy current some energy will be dissipated in the form of heat. अब आपके कोर के अंदर जो Losses हैं वो दोनों ही हीटिंग Losses है, ध्यान रखिएगा, है ना, known as eddy current loss. इसका फॉर्मूला है आपका K E B max to the power one F square T square. यहाँ पे के ई जो है एडी करंट कांस्टेंट है और टी आपकी थिकनेस ऑफ द कोर है, ठीक है ना। टोटल Losses की अगर हम बात करना चाहें तो iron losses plus copper losses, अब मैंने major Losses लिए हैं, ध्यान रखिएगा आपको, हमने we are not considering here stray and dielectric losses, right. तो total losses P T would be equal to P copper losses plus iron losses, और इसको इंडिविजुअल भी आप लिख सकते हैं। यहाँ पर आप पी एच और पी का भी फॉर्मूला लिख सकते हैं, टोटल एक्सप्रेशन आपके पास आ जाएगा, ठीक है ना। ये मेरी आज की लास्ट स्लाइड है। अब तक हम लोगों ने जो है transformer को डिफाइन किया, है ना, उसका constructional Feature देख लिए, शेल टाइप कोर टाइप दोनों ही, है ना।
फिर हमने Ideal Transformer का कॉन्सेप्ट पढ़ा और फिर हम लॉसेस के ऊपर आ गए, प्रैक्टिकल के ऊपर शिफ्ट कर गए। हमने Practical Transformer के जो major losses हैं, आयरन लॉस और कॉपर लॉस, उनको देखा, उनके फॉर्मूले देखे, है ना। अब हम अगली क्लास के अंदर एक Practical Transformer जो हम ऑलरेडी कंसिडर कर चुके हैं, इसको पहले without load या फिर no load कह दें। No load means secondary would be open circuited, उसका अध्ययन करेंगे। क्या करेंगे कि क्या सिचुएशन बनती है जब transformer no load पे रहता है, उसका circuit diagram, phasor diagram, waveform के माध्यम से और कुछ एक्सप्रेशंस पढ़ेंगे। और फिर finally we will switch over to the discussion on the practical transformer with load, that would be the actual situation, right. तो इस तरह से हम आगे बढ़ेंगे और इसको मैं आगे डिस्कस करूंगा। उम्मीद करता हूं कि यहाँ तक आ, सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी, but still if you have any query तो आप चैट बॉक्स में डालिएगा and I would be happy to answer your query. अंत में निवेदन यही करूंगा कि क्लास अगर आपको ठीक लग रही है, आपको चीज़ें समझ में आ रही है, तो इसको लाइक ज़रूर करिएगा, उसमें कोई कमी नहीं आनी चाहिए, ठीक है ना। आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद।